दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, current affairs के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए current affairs plus general knowledge के 25 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी government exam, SSC, bank, railway, PSC, police, UP, TET, शिक्षक भर्ती और सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए आप इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें दोस्तों। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है दोस्तों, तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी डेली वीडियोज़ मिलता रहे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी करें, ताकि उनकी भी मदद हो जाए। ठीक है, चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आप इसको मॉक टेस्ट की तरह भी सॉल्व कर सकते हैं। टोटल 25 क्वेश्चन है, ठीक है, आपके 25 क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे और अपना लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर भी आप बता सकते हैं हमको। चलिए तो फिर पहला देखते क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कलाकारों में से किसे 2018 के लिए तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये तानसेन सम्मान है, ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा दिया जाता है, तो ये दिया गया है मंजू मेहता को। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए प्रसिद्ध सितार वादक हैं ये मंजू मेहता। इनको संगीत के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए एमपी गवर्नमेंट द्वारा 2018 के लिए तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है। ठीक है, देखिए दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है तानसेन सम्मान की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1980 में। ठीक है, एमपी मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शास्त्रीय हिंदुस्तान शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। तो 2018 के लिए तानसेन अवार्ड सम्मान किसे सम्मानित किया गया? प्रसिद्ध सितार वादक मंजू मेहता। ठीक है, ये आप इतने पॉइंट याद रखिएगा, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे पुरुष मुक्केबाजी मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर आपको पता है तो आप बता सकते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, सीए कटप्पा को। ठीक है दोस्तों, द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता हैं ये सीए कटप्पा को भारत का नया पुरुष मुक्केबाजी कोच नियुक्त किया गया है। ठीक है, और दोस्तों वह अनुभवी कोच एस आर सिंह की जगह लेंगे जो अब रिटायर हो गए। ठीक है, एस आर सिंह की जगह लेंगे, अब नए कोच बन गए हैं पुरुष मुक्केबाजी मुख्य कोच सी ए कटप्पा। ठीक है, याद रखिएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2018 में निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में आधिकारिक रूप से शामिल किया गया है?
किया गया है दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पोंटिंग को, ऑप्शन बी, ठीक है। ठीक है, देखिए ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पोंटिंग, इनको आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इसके क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है, ठीक है। रिकी पोंटिंग दोस्तों उनके पूर्व साथी खिलाड़ी ग्लेन मैकग्रा ने सम्मानित किया है। दोस्तों आईसीसी की बात हो रही है तो आईसीसी का फुल फॉर्म आपको पता है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? आईसीसी की स्थापना हुई थी 1909 में। और ये दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है दुबई, संयुक्त अरब अमीरात यूएई में। वर्तमान चेयरमैन कौन है आईसीसी के? शशांक मनोहर, जो कि इंडिया के हैं। और आईसीसी के वर्तमान सीईओ कौन है, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ हैं वर्तमान में रिचर्ड डेविड रिचर्डसन, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। और आईसीसी आपको पता है कि विभिन्न खेल प्रतियोगिताएं आयोजित कराती है इंटरनेशनल, ठीक है। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश साम्राज्य के सदस्य के सदस्य जो नामक शाही सम्मान दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी जगदेव सिंह बिरदी, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों ब्रिटिश सिख रिपोर्ट के संस्थापक जगदेव सिंह बिरदी जो यूके में सिख समुदाय के जीवन के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, उन्हें दोस्तों बर्मिंघम पैलेस में एक समारोह में प्रिंस चार्ल्स ने मेंबर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर यानी ब्रिटिश साम्राज्य के सदस्य का शाही सम्मान इनको मिला है, ठीक है, जगदेव सिंह बिरदी को, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए जितने भी क्वेश्चन लेकर आता हूँ सारे बहुत महत्वपूर्ण रहते हैं आपके आगामी एग्जाम्स के लिए। तो यदि आपको ये सारे आंसर पता है तो आप हमारे साथ सॉल्व करते चलिए, यदि नहीं पता है आपको नहीं आ रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप हमारे साथ याद करते चलिए। पच्चीस क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो वीडियो को आप स्किप ना करें। निम्नलिखित में से किसे अमेरिका रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है और इनका कार्यकाल एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से शुरू होगा? पैट्रिक शनाहन, ठीक है, ऑप्शन सी। ठीक है, देखिए दोस्तों अमेरिकी राष्ट्रपति जो हैं डोनाल्ड ट्रंप जी ने तेईस दिसंबर को पैट्रिक शनाहन अमेरिका के नए रक्षा सचिव होंगे, वह जनवरी में अपना एक जनवरी से पदभार इन्होंने संभाल लिया है, ठीक है। तो पैट्रिक शनाहन है अब अमेरिकी रक्षा सचिव, ठीक है। चलिए क्वेश्चन सिक्स देख लेते हैं। दिसंबर 2018 को निधन होने वाले असम की बुलबुल ऐसी पहचान वाले प्रसिद्ध गायक का नाम क्या है? तो ये दोस्तों दीपाली बोरठाकुर, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों असम की नाइटिंगेल के रूप में जानी जाने वाली दीपाली बोरठाकुर ने एक निजी अस्पताल में अंतिम सांस ली और सतहत्तर वर्ष की थी, ठीक है। असम की बुलबुल जो है असम की नाइटिंगेल, इनको सब प्रसिद्ध है ये थी, इनका निधन हो गया। असम की हैं दीपाली बोरठाकुर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है। वर्ष 2017 के लिए Skoch chief minister of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये भी काफ़ी अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो यदि आपको पता है दोस्तों तो आप बता सकते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ममता बनर्जी को, ठीक है। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी को Skoch chief minister of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को भारत की पहली, भारत की महिला क्रिकेट टीम का कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? किया गया है दोस्तों रमेश पवार के बाद पूर्व सलामी बल्लेबाज डब्ल्यू रमन को भारतीय महिला टीम का कोच नियुक्त किया गया है, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, डब्ल्यू वी रमन को। इसके पहले थे रमेश पवार, तो अब बन गए डब्ल्यू वी रमन, ठीक है, भारतीय, भारत की महिला क्रिकेट टीम के कोच बन गए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है हमारा, दिसंबर 2018 में किस यूरोपीय देश के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? बेल्जियम के, ठीक है। देखिए तो बेल्जियम के प्रधानमंत्री चार्ल्स मिशेल ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, ठीक है। तो बेल्जियम के हैं चार्ल्स मिशेल, ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ है, केट्रियाना ग्रे जिन्होंने मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब जीता है, किस देश से संबंधित हैं? तो ये संबंधित दोस्तों फिलीपींस की हैं, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, फिलीपींस की हैं कैट्रियाना ग्रे, इनको मिस यूनिवर्स 2018 खिताब इनको मिला है। और दोस्तों पिछले साल की जो विजेता थी मिस यूनिवर्स की, डेमी ले नील पीटर्स ने इनको ये ताज पहनाया है, ठीक है। दोस्तों मैं आपको मिस यूनिवर्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ जो आपके आगामी एग्जाम से पूछे आ सकते हैं। दोस्तों मिस यूनिवर्स मिस यूनिवर्स संगठन द्वारा आयोजित किया जाने वाली एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता है। और मिस वर्ल्ड, मिस इंटरनेशनल और मिस अर्थ, ये जो है दुनिया की चार सबसे बड़ी सौंदर्य प्रतियोगिताओं में से एक है। दोस्तों मिस यूनिवर्स की खिताब की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन में, 1952 में इसकी शुरुआत हुई थी। और दोस्तों आपको बता दें जो यहाँ से क्वेश्चन बनता है, भारत की तरफ से दो सुंदरियाँ जीत सकी हैं। 1994 में दोस्तों 18 वर्ष की उम्र में सुष्मिता सेन ने जीता था और सन 2000 में 22 साल की उम्र में लारा दत्ता ने उपलब्धि हासिल की थी। और दुनिया का दोस्तों पहला मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता उन्नीस सौ बावन में अमेरिका के कैलिफोर्निया में हुआ था। और अभी लेटेस्ट आप याद रखेंगे 2018 का मिस यूनिवर्स खिताब किसने जीता है? कैट्रियाना ग्रे, और ये कहाँ की हैं? तो ये है फिलीपींस की, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो ये जितने मैं आपको पॉइंट बताया हूँ इसको आप नोट कर लीजिए, आप इसको बिल्कुल याद रखिएगा, पूछा जाता है, ठीक है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, badminton world tour final trophy का 2018 का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बनने गौरव किससे हासिल हुआ? दोस्तों पीवी सिंधु, ठीक है, भारतीय शटलर हैं पीवी सिंधु, इन्होंने badminton world tour final trophy 2018 का खिताब फाइनल जीता है। इन्होंने फाइनल में किसको हराया है? याद रखिएगा जापान की नोजोमी ओकुहारा को इन्होंने पराजित किया, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस भारतीय अमेरिकी फिल्म निर्माता को हाल ही में French Knight of the National Order of Merit से सम्मानित किया गया है?
अशोक अमृतराज, ठीक है, ऑप्शन ए। निर्माता अशोक अमृतराज को दोस्तों French knight of the national order of merit के साथ सम्मानित किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन दोस्तों, अनुवर्ती लोगों में किसने मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2018 की जीता है? मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड खिताब जीता है दोस्तों श्री सैनी, ठीक है। ये भारतीय मूल की अमेरिकी श्री सैनी को न्यू जर्सी के फोर्ट फोर्ट सिटी में इसमें जो आयोजित समारोह में दोस्तों मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो अठारह चुना गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा श्री सैनी। अगला क्वेश्चन दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है और काफ़ी इंपॉर्टेंट बार बार पूछा जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह सम्मानित किया गया अमिताभ घोष को, ठीक है, ऑप्शन डी अमिताभ घोष को। दोस्तों ये जरूर याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, आपके आगामी एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा क्वेश्चन। और ज्ञानपीठ पुरस्कार से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनता है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। एक क्वेश्चन पूछा जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1965 में हुई थी। और ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं देश की जो मान्यता प्राप्त 22 भाषाएं हैं, किसी भी भाषा के साहित्यकार के सृजनात्मक योगदान हेतु भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। और पहले जी ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन थे? तो प्रथम विजेता थे जी शंकर कुरूप, मलयालम साहित्य से थे, ठीक है। इसमें 11 लाख रुपए, स्मृति चिन्ह और प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की प्रतिमा इस पुरस्कार में दिया जाता है। ज्ञानपीठ से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों मैं आपको सारे बता दिया हूँ, कवर कर दिया हूँ, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। लेटेस्ट जरूर याद रखिएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह अमिताभ घोष को मिला है, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिसंबर 2018 में किसे भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान यानी एफ टी I I यानी film and television institute of India का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? किया गया है दोस्तों बृजेंद्र पाल सिंह को, ठीक है, बृजेंद्र पाल सिंह को। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने दोस्तों इनको दिसंबर में भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान यानी एफ टी I I का अध्यक्ष पद पर इनको नियुक्त किया है, ठीक है, याद रखिएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर हमारा दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कुछ अब जनरल नॉलेज की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट, ठीक है, एनी बेसेंट, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में आपको बता दें कि स्थापना कब हुई थी, क्वेश्चन पूछा आता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में, ठीक है, ये याद रखिएगा। कौन से संस्थापक? ए ओ ह्यूम, दादा भाई नौरोजी और बिंसा वाचा, ठीक है। और दोस्तों अभी वर्तमान में कौन है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चेयरमैन? तो आपको सबको पता ही है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं वो है राहुल गांधी जी, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
फिर हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वर्ष उन्नीस पाँच के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? दोस्तों बंगाल विभाजन के समय वायसराय थे लॉर्ड कर्जन, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो बंगाल विभाजन 1905 में जो हुआ था उसके वायसराय थे उस टाइम पे कौन थे? लॉर्ड कर्जन थे, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन थे? दोस्तों गदर पार्टी के प्रमुख नेता थे लाला हरदयाल, ठीक है। गदर पार्टी की स्थापना हुई थी 1913 में, ठीक है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे मैं लेकर रहूँगा, ये किसने कहा? तो ये आप सबको पता ही है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है। तो इसका आंसर दोस्तों ऑप्शन डी बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। इन्होंने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे मैं लेकर रहूँगा। तो यही चीज़ आपको भी फॉलो करनी गवर्नमेंट एग्जाम में कि सरकारी नौकरी हमारी है, हम उसे लेकर ही रहेंगे, आपको हताश नहीं होना है, ठीक है, लगे रहना है। आपकी है गवर्नमेंट जॉब आपको मिलेगी एक ना एक दिन, आप लोग लगे रहिए, बस बस पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, हताश नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? दोस्तों भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी 1906 में, ठीक है, 1906 में। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर आपको पता ही होगा, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे सर विलियम जोन्स, ठीक है, सर विलियम जोन्स। अगला क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ है? आपको पता है तो आप बता सकते हैं दोस्तों। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय है दोस्तों ये भोपाल में, ठीक है, भोपाल में है राष्ट्रीय इंदिरा गांधी राष्ट्र मानव संग्रहालय। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय है ये देहरादून में, ठीक है, ऑप्शन सी देहरादून। भारत में प्रथम खुला विश्वविद्यालय यानी ओपन यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित हुई थी? नई दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में प्रथम सर्वप्रथम आईआईटी यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की स्थापना कहाँ की गई थी? दोस्तों भारत की प्रथम आईआईटी थी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर भारत की प्रथम स्थापित प्रथम आईआईटी थी, ठीक है, खड़गपुर। तो ये थे दोस्तों हमारे बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs plus general knowledge के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। आप हम Instagram पे फॉलो कर सकते हैं Online Study Point सर्च करके, और चैनल को Subscribe जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर सबमिट करें दोस्तों। प्लीज़ वीडियो लाइक शेयर जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।